नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो गन्ने के टॉप बोरर के बारे में बताएंगे। इसे कैसे बचाया जाए और कौन से रसायन प्रयोग किए जाएं, कौन सी दवाएं प्रयोग की जाएं। तो दोस्तों, हम सर्वप्रथम आपको ये बताते हैं कि इसके लिए हम आपको चार मुख्य दवाएं बताएंगे और जो आप उचित समझें उसका आप प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आता है कार्टैप फोर जी। ये दानेदार के रूप में आता है, आप इसे 10 किलो एकड़ के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये हमें तभी प्रयोग करना चाहिए जब हमारी फसल छोटी हो। जब हमारे गन्ने की लंबाई बढ़ जाती है तो हमारा जो कार्टैप फोर जी है ये पूर्ण रूप से असर नहीं करता है। इसके बाद जो हमारा रसायन आता है वो आता है कार्बोफ्यूरान थ्री जी। ये थ्री जी भी दाने के रूप में आता है, इसका हम आप प्रयोग करते हैं, लेकिन ये खतरनाक रसायन है क्योंकि ये जो है बहुत खतरनाक रसायन है। इसके प्रयोग करते समय बहुत सावधानी बरतनी चाहिए, किसी के हाथ कटा फटा नहीं होना चाहिए और इसका जो असर होता है कभी-कभी हमारे शरीर पर बहुत बुरा पड़ता है, तो हमें इससे बचना चाहिए। इसके बाद आता है आपका कोराजन। तो हमें कोराजन का प्रयोग करना चाहिए कि कोराजन का प्रयोग करने से हमें लंबे रिजल्ट मिलते हैं और अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। इसकी जो मात्रा है वो आपकी डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करनी चाहिए। तीन सौ लीटर पानी में आप डेढ़ सौ एम एल कोराजन मिलाइए और इसका स्प्रे कीजिए, इससे टॉप बोरर पर पूरा असर होगा। यदि आप कोराजन का प्रयोग नहीं करना चाहते हैं तो फर्टेरा का प्रयोग कर सकते हैं। जो फर्टेरा है उसकी मात्रा है आठ से दस किलोग्राम प्रति एकड़। आप इसको खाद में मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं और इसमें पानी लगा सकते हैं। इन दवाओं के प्रयोग के बाद हमें सावधानी बरतनी चाहिए कि हमें अपनी फसल को नमी बनाए रखनी चाहिए। इसमें पानी की आवश्यकता ज़्यादा होती है और इससे अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और हमारी फसल बच जाती है और अच्छा उत्पादन मिलता है। तो दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।